मा बनना दुनिया का सबसे खुबसूरत एहसास होता है ऐसे में आपको मा और बच्चे के लिए कुछ ऐसे तौफे चुनना चाहिए जो दोनों के काम आए गोद भराय की रस्म में मा और होने वाले बच्चे को आसिर्वात दिया जाता है और आपके किसी करीवी के घर पर गोद भराय की रस्म होने वाली है और आप गिप्ट को लेकर बहुत ही ज्यादा कन्फूज है तो यह वीडियो बिल्कुल आपके लिए helpful हो सकता है तो देर किस बच्चे को एक्टिव रखने में मदद करता है साथ ही उसकी पीजिकल एक्टिविटी के लिए काफी मददकार होता है इसलिए आप चाहे तो बेबी सावर बेबी जीम गिप्ट कर सकते हैं सकेट नमबर पे है प्रोफेशनल मेटरनेटी पोटर सूट आपने सही सुना मा ब लंब समय तक याद के रूप में रखी रहेंगी ऐसे में यह एक अच्छा गिप्टिंग ऑप्सन है तीसरे नमबर पर बेबी केरियर गिप्टिंग ऑप्सन बहुत ही अच्छा माना जाता है बच्चे को आराम दायक तरीके से केरी करना बेहत ही जरूरी होता है ऐसे में बे बेबी केरियर वेक चुन सकती है आप चाहें तो ओनलाइन भी बेबी केरियर खरीच सकते हैं में इसका लिंक डिस्क्रिप्टिंग बॉक्स में दे दूंगी फोर्थ नमबर पे फूड हैं पर जिया बिल्कुल आपने सही सुना प्रेग्नेंसी की दिनों में महिलाओं को अल अब तयार बह्त सेधे में तयार हो जाता है अब फोर्थ बेबी कर नियौंध से ब्यूलियर के सकते हैं उन चाहें लिए जरूर्च में आप बैबी सावर से गईने हैां यह सब नहीं की जआज़ीर कर तो लब्द है आप चाहे तो ओं-्लाइन भी खरीच सकते हैं इसका भी लिए निक में डिस्क्रिप्शन वक्स में जरूर दे दूँगी नेक्स्ट है प्रेग्नेंसी पीलो सुनने में बहुत ही अजीब लग रहा होगा लेकिन प्रेग्नेंसी के दिनों में घर्वती महला को नीद सब्सक्राइब वाली मा को कमफर्ट देता है ऐसे में एक अच्छा गिप्टिंग ऑफ्षन हो सकता है आपके लिए तो यह थी बेबी सावर गिप्ट आइडियास जो हो न्यू मोम के लिए बहदी खास होंगे वीडियो अच्छा लगा हो तो अपले चैनल को लाइक सेर और सिब्सक्राइब ज बहीं जरूर देख लेजएगा